हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। मेरा नाम है maanvijay, आप देख रहे हो चैनल Classic 95। तो दोस्तों आज मैं ला रहा हूँ आप लोगों के लिए tatanexon EV का रिव्यू। तो tatanexon EV में सबसे पहले यहाँ पे आपको गियर नॉब देखने को मिलेगा जो कि एकदम राउंड है। इसमें स्पोर्ट्स ड्राइव, न्यूट्रल और रिवर्स के अपने को इंडिकेशन देखने को मिल जाएंगे। और अगर अपन बात करें गाड़ी में अपने को कौन सी बैटरी देखने को मिलती है तो 30.2 किलो वाट पर आवर की बैटरी देखने को मिलेगी, जो कि I P sixty seven approved है, मतलब कि पूरी की पूरी वाटर प्रूफ है। नीचे की तरफ टी शेप बैटरी डली हुई है इसमें। और जो अपने को कितना टॉर्क देती है तो वो है 245 न्यूटन मीटर का स्ट्रेट टॉर्क देखने को मिल जाएगा अपने को। और पावर की बात करें तो 129 बी एच पी की पावर देखने को मिलेगी, जो कि मोर देन इनफ बन जाती है। एक फैक्ट आपको बता देता हूँ दोस्तों, अपनी जो tatanexon EV है ये tata की पहली ऐसी गाड़ी है जो कि zero to hundred within ten second कर पाई। जो इसका टाइम पीरियड है ज़ीरो टू हंड्रेड करने का वो है 9.45 सेकेंड, जो कि बहुत इंप्रेसिव हो जाता है। गाड़ी के अंदर अगर अपन बात करें तो हर जगह अपने को हार्ड प्लास्टिक देखने को मिलेगा। और स्टोरेज स्पेस की बात करें तो बहुत plenty amount of storage space देखने को मिलेगी। और अगर आप देखोगे कहीं भी यार कि प्रैक्टिकलिटी में कहीं उन्नीस बीस का भी फ़र्क है तो बहुत मुश्किल हो जाएगा आपको ढूंढना। अगर आप देखोगे कि कहीं अपने साथ क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज़ तो नहीं करा, जैसे कि स्पीकर क्वालिटी वगैरह, तो वो नहीं है, क्योंकि इसमें सारे के सारे जो अपने स्पीकर क्वालिटी है वो हरमन के अपने बने हुए जे बी एल हरमन का, तो वो बहुत अच्छा लगता है। इनफैक्ट आप यहाँ पे जो भी टेक्सचर वगैरह देख रहे हो वो भी इसमें बहुत बखूबी रूप से करा है अपने tata ने। अगर आप अंदर की तरफ देखोगे तो यहाँ पे टेक्सचर दिख रहा होगा आपको ब्लू कलर का एसी वेंट के यहाँ पे, तो ये जो है एरोडाइज ब्लू कलर का अलग से कर रखा है, nexon EV में ही देखने को मिलेगा, स्टैंडर्ड नेक्सॉन में नहीं देखने को मिलेगा। और ये एक थोड़ा सा डिस्टिंग्विश लुक ले आता है अपना, और एक तरह से अपन ऐसा भी कह सकते हैं अगर नेक्सॉन खड़ी है और nexonev खड़ी है तो डिस्टिंग्विश कैसे कर पाए, तो इन टेक्सचर से बाहर से आप डिस्टिंग्विश कर पाओगे और ev की बैचिंग बैचिंग से। अदरवाइज बूट खोलने का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, बहुत अच्छा लगता है वो, और एक यूनिक चीज़ हो जाती है अपनी गाड़ी में, वो बहुत सही चीज़ हो जाती है। यहाँ पे अगर आप देखोगे एसी वेंट का अपने को कोई डिस्प्ले विस्प्ले तो यहाँ पे कोई नहीं दिखेगा। अगर आप देखोगे कि टेम्परेचर कम वगैरह करा मेरे को कहाँ दिखेगा, तो वो ऊपर की तरफ जो सेवन इंचेस की इंफोटेनमेंट स्क्रीन है वहाँ पे अपने को टेम्परेचर वगैरह अगर आपने कम करे होंगे तो वो उस जगह आपको देखने को मिल जाएंगे। अदरवाइज़ गाड़ी जो है अंदर की तरफ यहाँ पे भी एक बार स्टोरेज आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे जब आप देखोगे तो स्टोरेज खुलने के बाद आप देख के कितनी ज़्यादा स्टोरेज है। अब गाड़ी की बात करें अपन कि nexonev मैंने ख़रीद ली तो इसमें चार्जिंग पीरियड कितना है तो आपको बताता हूँ मैं। 80% चार्ज अगर आपको करनी है गाड़ी तो 60 मिनट लग जाएंगे डीसी चार्जर के थ्रू, लेकिन अगर आपको एसी चार्जर के थ्रू करनी है तो 8 घंटे। तो मतलब घर में अपने पास एसी चार्जर ही होगा तो आपको 8 घंटे मोटा मोटा लग जाएंगे। और इसमें कितने किलोमीटर चलती है गाड़ी ये भी डिपेंड कर जाता है। तो आपको मोटा मोटा 280 किलोमीटर की रेंज देखने को मिलेगी रियल लाइफ कंडीशन में। tata जो है वो कंप्लेन, वो कंपनी अपने को क्लेम करती है 350 प्लस किलोमीटर की, बट रियल लाइफ कंडीशन में अभी तक किसी को नहीं देखने को मिली। एक चीज़ और, नीचे की तरफ बैटरी पैक डला है, उससे हल्के से इसके सस्पेंशन स्टिफ हुए, बहुत हल्के से। अगर आपने नेक्सॉन पेट्रोल और डीजल चलाई तभी आपको पता चलेगा, और इसकी वजह से राइड क्वालिटी में मेरे हिसाब से कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं आता है, तो उसको आप अगर आप कंसिडर नहीं करो तो भी चलेगा।
और जब भी आप इसमें गाड़ी में देखोगे ऊपर की तरफ यहाँ पे जो है आप इसके लाइट वगैरह देखोगे सारी वाइट कलर की दिखेगी, बहुत प्रीमियम लगती है। इसमें वैनिटी मिरर भी देखने को मिलेगा आपको, सनरूफ देखने को मिल जाएगी जो कि इतनी ज़्यादा बड़ी नहीं है as compare with that of the Harrier Hector, but वो सेगमेंट भी एक ऊपर चले जाता है। और सनरूफ अगर आप देखोगे तो सनरूफ की बिल्ड वगैरह अच्छी देखने को मिलेगी आपको। और यहाँ पे अगर आप देखो कितनी लाइटनिंग वगैरह आती है सनरूफ से तो वो ज़्यादा लाइटनिंग नहीं आती। और मेरे हिसाब से जो भी कॉम्पैक्ट एसयूवी में सनरूफ होती है वो इतनी ज़्यादा प्रैक्टिकल नहीं होती जितनी कि अपने को pre mid segment mid size SUV में देखने को मिलती है। जैसे कि टाटा हैरियर की बात करें, एम जी हेक्टर की बात करें और फोर्ड एंडेवर तो बहुत अपर सेगमेंट हो जाता है, तो उस सेगमेंट में भी अपन जाते नहीं हैं। और जब भी आप गाड़ी को टर्न वगैरह लोगे तो आप बहुत कॉन्फिडेंट हो जाओगे। फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील देखने को मिलता है, स्टीयरिंग रिस्पॉन्स भी बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। गाड़ी जो है वो ज़मीन से चिपक के चलती है, वो एक एड ऑन है अपनी गाड़ी के अंदर, मतलब कि कितनी भी ज़्यादा स्पीड में चलाओ आपको दिक्कत नहीं आने वाली। एक चीज़ और, अगर आपने tata Nexon EV खरीदी है तो 120 तक आप इसको ले जा पाओगे मैक्स, उसके ऊपर नहीं ले जा पाओगे। और मैंने हाईवे में खुद ने 120 पे इसको ड्राइव करा है, तब भी मेरे को बहुत कॉन्फिडेंट हो फील हो रहा था गाड़ी का स्टीयरिंग रिस्पॉन्स एंड ऑल, और कहीं भी दिक्कत नहीं आने वाली। ब्रेकिंग भी इसकी बहुत ज़्यादा अच्छी है, तो ब्रेकिंग वगैरह से भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी गाड़ी में, वो बहुत अच्छी चीज़ है। एक्सटीरियर में अगर अपन आए गाड़ी के तो यहाँ पे अपने को थोड़ा एरोडाइज ब्लू का टेक्सचर दिखेगा, जिप्ट्रॉन लिखा हुआ है जो कि अपनी tata नेक्सॉन में बैटरी डली है। और यहाँ पे आप इसके जो भी देखोगे यार टेक्सचर वगैरह में काम करा है वो बहुत अच्छा है। और जो इम्पैक्ट 2.0 टाटा की डिज़ाइन लैंग्वेज है वो बहुत अच्छी लगी है। जो भी गाड़ी इम्पैक्ट 2.0 में आई है वो बहुत ज़्यादा अच्छी, बहुत ज़्यादा अपीलिंग लुक के साथ आई है। जैसे कि मैं बात करूँ tata नेक्सॉन को, अगर अपन पुरानी वाली देखें और नई वाली देखें तो यार ऐसा लगता है कि क्या से क्या हो गया देखते देखते, तो वो वाला सीन हो जाता है। अदरवाइज़ गाड़ी बहुत अच्छी लगती है। नीचे की तरफ अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक टेक्सचर यूज़ कर रखा है अलग सा, और बम्पर जो है इसका एक तरह से अपने को ट्रिपल टोन में दिखेगा, ब्लू ब्लैक और नीचे की तरफ सिल्वर फिनिश की दिख रही है अपने को बम्पर में, वो एक अलग चीज़ है। और यहाँ पे अगर आप इसके जो देखोगे साइड मिरर है वो पियानो ब्लैक ट्रीटमेंट के अंदर देखने को मिलेंगे। इसकी अगर आप ग्रिल देखोगे तो ग्रिल में एज सच एयर जाने का कोई जगह छोड़ी नहीं है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है आप एक इलेक्ट्रिक कार चला रहे हो तो उसमें क्या एयर वगैरह जाएगा इंजन के अंदर, तो कोई इंजन के अंदर हीटिंग वीटिंग होती नहीं है। और इसके अंदर जो बैटरी पैक डली है वो भी बहुत अच्छी है, और टाटा जो है वो करीब बहुत अच्छी वारंटी गारंटी दे रही है अपनी बैटरी में, वो कुछ 2 लाख किलोमीटर के करीब देने वाले हैं यार गारंटी वारंटी, तो वो बहुत अच्छा लग जाता है अपने को और कॉन्फिडेंस और बढ़ जाता है। यहाँ पे 16 इंच के अलॉयज़ देखने को मिलेंगे, ev की पैचिंग और अलॉय से बहुत अच्छे हैं, जो अपने को नॉर्मल नेक्सॉन में आते हैं वही नेक्सॉन अपने यहाँ पे कंटिन्यू हुए। बूट स्पेस जो है आप यहाँ पे इसकी अच्छे से देख सकते हो, तो बूट स्पेस जो है आपको 350 लीटर्स तक देखने को मिल जाती है, जो कि रियली एक इम्प्रेसिव सेगमेंट हो जाता है इस सेगमेंट के लिए 350 सीसी तक बूट स्पेस लाना। और इसके आप जब बूट बंद करोगे ना तो एक बारी में बंद नहीं हो पाती आपसे, क्योंकि जो होता है ना बिल्ड में काम, वो यहाँ पे अपने को देखने को मिल जाएगा। कितने अच्छे बिल्ड में काम कर रखा है अपनी गाड़ी के अंदर।
और गाड़ी जो है वो सारे के सारे आपको ड्यूल टोन कलर के अंदर देखने को मिलते हैं, सारे कलर ऑप्शन। मेरे को सबसे अच्छा जो कलर लगा वो है इसका ब्लू कलर। और आप ही कमेंट सेक्शन में बताना आपको कौन सा कलर अच्छा लगा। आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, मेरे चैनल में पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।